अक्सर हमारे घरों में ना थोड़े-थोड़े सब्जियां बच जाता है तो समझ में नहीं आता कि क्या इससे बनाया जाए। तो आप इस टेस्टी recipe को ज़रूर ट्राई करें, बच्चे और बड़ों को काफ़ी पसंद आएगा और बनाना भी काफ़ी आसान है। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए टेस्टी recipe बनाना हम शुरू करते हैं। मैं ली हूँ थोड़ा सा कटा हुआ पत्ता गोभी, बैगन, शिमला मिर्च, दो छील कर आलू को मैं काट ली हूँ। एक कटा हुआ प्याज है, एक टमाटर है। आपकी घर में जो भी सब्जी अवेलेबल हो उससे आप बना सकते हैं या फिर जो भी सब्जी आपके पास बचा हो उससे इस टेस्टी recipe को बना सकते हैं, सभी को पसंद आएगा। तो अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को। इसमें डाल देना है दो चम्मच तेल। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में इस सब्जी को बना सकते हैं। मैं सरसों का तेल ली हूँ। तेल गरम हो चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच जीरा। जीरा को हमें हल्का ब्राउन होने देना है। तो अभी आप देख सकते हैं जीरा का कलर हल्का चेंज हो चुका है, जीरा हल्का ब्राउन हो चुका है। तो अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा दालचीनी, दो लौंग, एक इलायची, एक तेज़पत्ता। खड़े गरम मसाले का फ्लेवर इस सब्जी में बहुत ही बढ़िया आता है, तो खड़े गरम मसाले ज़रूर डालें। अभी हमें इसमें डाल देना है कटा हुआ प्याज। ये एक बड़ा साइज का प्याज था जिसे मैं लंबा लंबा काटी हूँ, पतला पतला। हमें इसे एक मिनट के लिए भूनना है। इसे हमें बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और थोड़े-थोड़े देर में हमें प्याज को चला लेना है। इसे हमें ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ही हमें भूनना है। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज का कलर हल्का चेंज हो चुका है, प्याज हल्का भून चुका है। तो अभी हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच कूटी हुई लहसुन अदरक। आप पेस्ट भी ले सकते हैं। इसे हमें आधे मिनट के लिए भूनना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और थोड़े-थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है, जिससे लहसुन अदरक का जो कच्चापन का टेस्ट है वो समाप्त हो जाएगा। तो आधा मिनट हो चुका है, ये भुन चुका है। तो अभी हमें इसमें कटे हुए सब्जियों को डाल देना है। आपको इसमें से जो सब्जी नहीं पसंद है उसे स्किप भी कर सकते हैं। फूल गोभी भी डाल सकते हैं, बीन्स भी डाल सकते हैं। ये recipe ना बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चों को भी ये काफ़ी पसंद आएगा। हमें इसे चलाते हुए भूनना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और थोड़े-थोड़े देर में हमें सब्जियों को चला लेना है। हमें सब्जियों को दो से तीन मिनट तक चलाते हुए भूनना है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसे हमें चला लेना है।
अभी आप देख सकते हैं सब्जियों का कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, सब्जियां भून चुका है। तो अभी हमें गैस का फ्लेम लो कर लेना है, क्योंकि अभी हमें इसमें मसाले डालना है। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच जीरा पाउडर। सारे मसाले छोटे वाले चम्मच से हैं। वन फोर चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है, लो हीट पे हमें इसे भूनना है। और अभी हमें इसमें डाल देना है कटा हुआ टमाटर। ये एक मीडियम साइज़ का टमाटर है। टमाटर डालते के साथ ही हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। अभी हमें इसे चला लेना है। हमें इसे ढक ढक कर भूनना है। हमें इसे लो हीट पे ढक ढक कर भूनना है, जिससे सब्जियां काफ़ी जल्दी सॉफ्ट होता है। पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है। थोड़ी देर बाद हमें इसका ढक्कन हटाना है और इसे चला लेना है। इसी तरीके से हमें सब्जी को सॉफ्ट होने तक भूनना है, क्योंकि हमें इसमें पानी नहीं डालना है।
हमें सूखी सब्जी बनानी है। सूखी सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और कम टाइम में बन जाती है।
हमें चलाने के बाद वापस कढ़ाई का ढक्कन लगा देना है। थोड़ी देर बाद हमें कढ़ाई का ढक्कन हटाकर इसे चलाना है। इसे पकने में सात से आठ मिनट का समय लगेगा। इतने देर में सब्जी एकदम अच्छे से पक जाता है, एकदम सॉफ्ट हो जाता है। गैस का फ्लेम हमें लो रहने देना है, लो हीट पे हमें इसे भूनना है। तो अभी आप देख सकते हैं सब्जी का कलर एकदम चेंज हो चुका है और सब्जी काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है, ये अच्छे से पका हुआ है। इसे हमें चला लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है गरम मसाला पाउडर। हमें इसमें बहुत ज़्यादा गरम मसाला पाउडर नहीं डालना है, वन फोर चम्मच जितना डालना है। अगर आप लाइक करें तो डालें, अगर आपको पसंद नहीं है तो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि साबुत गरम मसाले डले हुए हैं तो उसका भी फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है इस रेसिपी में। हमें इसे चला लेना है, कढ़ाई का ढक्कन लगा देना है और इसे हमें 10 से 12 सेकंड के लिए और भूनने देना है। लास्ट में गरम मसाला पाउडर डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है सब्जी में। तो देख सकते हैं सब्जी अच्छे से पक चुका है, अच्छे से भुन चुका है। तो अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, इसे हमें चला लेना है।
आप इस सब्जी को रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे बनाना काफ़ी आसान है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.